लेक्स को अपोजिट डायरेक्शन में स्ट्रेचिंग करती हुए बैठें जितना आप स्ट्रेच कर सकती हैं उतना स्ट्रेच करें अपनी पेल्विक और्गेंज पर दबाव डालें दोनों हाथों को आगे ज्ट करके थोड़ा बेंड करके बैठें पेरों पर दबाव डालें पेरों में इस्ट्रेचिंग करने से पेल्विक मिसल्स को इस्ट्रेंज मिलती है इसलिए pelvic muscles को strength देने के लिए दोनों legs में stretching जरूर करें। अगर हम body को आगे की तरह bend करते हैं, तब दोनों legs में stretching और अच्छी तरह से होती है। Legs को knee से fold करके, souls join करके बैठे, अपनी pelvic organs के past line, दोनों हाथों से foot को पकड़ करके दोनों पैरों में आपे down की butterfly की दरह movement दें। इस पोच को हिंदी में हम बदकुनासन कहते हैं, इंग्लिश में bound angle pose या butterfly कहते हैं, और भी इसे बहुत सारे नामों से जाना जाता है। बदकुनासन करने से हमारे pelvic muscles को strength मिलती है, pelvic organs में oxygen flow increase होती है, toxins बाहर निकल जाती है, हमारी thigh muscles में भी तनाव बहुत ही ज़्यदा होने के कारण पैरों में flexibility improve होती है, पैरों की strength भी बढ़ती है। बदकुनासन करने से मुलाधार चक्र activate होती है, और मुलाधार चक्र के activate होने के कारण बहुत सारी बिमारियां दूर होती है, body की uterus diseases, reproductive organs से जड़ी हुई बिमारियां, skin diseases, hair problems, सभी मुलाधार चक्र से ही जड़े हुए हैं, अगर हमारी body की मुलाधार चक्र healthy बनी रहेगी, तब ये सब बिमारिया भी दूर होगी, इसलिए बदकुनासन करने से हमारी uterus disease दूर होती है, reproductive organs healthy मुले रहते हैं, skin glowing रहती है, hair problems दूर होते हैं, गहरी सांस भरे, सांस को धीरे धीरे बाहर छोड़ते हुए आगे bend करे, breathe को hold कर, इस पोज में जितनी देर तक आप रुख सकती है, उतनी देर तक अवस्य रुखे, pelvic muscles पर नीचे की तरब दबाव डाले, pregnancy के दोरान इस पोज को न करें, क्योंकि इस पोज को करने से हमारे पेट के उपर दबाव बड़ता है, अपनी छमता के अनुशार ही इस पोज में रुखे, जितनी देर तक आप बिरित को hold कर सकती है, उतनी देर तक बिरित को hold कर इस पोज में रुखे, कुछ सेकेंज के बाद, इनहेल के साथ यानि सांस भरते हुए धीरे धीरे बॉड़ी को उपर उठाएं, एक जेल के साथ नॉर्मल कंडिशन में आएं, दो से तीन बार तक इस पोज को अवस्य दोर आएं, अब लोटस पोज में बैठें, क्योंकि अब हम करने जा रहे हैं कपाल भाती, अपनी स्पाइन को इस्ट्रेट रखें, यानि बैक को इस्ट्रेट रखते हुए बैठें, आखें बंद रखें, हाथों को ध्यान मुद्रा में रखें, और पेट को अंदर की तरब प्रिश करते हुए ब्रीद आउट करें, नॉस्ट्रेल से ब्रीद आउट करें, इनहेल इसमें हम नहीं ले रहे हैं, इनहेल आटेमेटिक हो रही है, पूरा ध्यान हमें अपनी breathe out के उपर ही रखना है जितनी बार हम पेट को अंदर की तरब प्रिश करेंगे उतनी बार nostril से breathe out करेंगे माउथ अपनी बंद रखे शुरुवात में दीरे-दीरे breathe out करें One second, one stroke दीरे-दीरे practice होने के बाद speed में breathe out करें कपाल भाति करने से हमारी body की toxins बाहर निकलती है breathe out के तूप बाहर निकलती है हमारी heart में oxygen लेने की सत्य बढ़ती है यानि हमारी heart में oxygen flow increase होती है कपाल भाति करने से हमारी body के अंदर बहुत ही ज़्यादा गर्मी पैदा होती है जिसके कारण मोटापा दूर होता है यानि obesity reduce होती है अब है पस्की मोटासर यानि seated forward bend पैरों को सामने straight और parallel रखें inhale के साथ दोनों हाथों को अपनी head के उपर उठाएं सांस छोड़ते हुए सामने body को bend करें head को अपनी घुटनों पर टिका करके breathe को hold कर इस पोज में रुके शुरुवात में आप अपनी body को जितना bend कर सकती है उतना ही bend करें धीरे धीरे आपकी body flexible हो जाएगी और यह पोज आसानी से होनी लगीगी पूर seconds के बाद inhale के साथ अपनी body को धीरे धीरे उपर उठाएं दूनों हाथों को सिधे उठाते हुए head के उपर ले जाएं एक जिल के साथ दूनों हाथों को फ्लोर पर लाएं दूनों हाथों की सपोर्ट से धीरे धीरे body को पीछे की तरप bend करें head की top को फ्लोर पर टिकाएं अपनी chest को फ्लोर के उपर push करें back आपकी फ्लोर के उपर हैं दूनों हाथों से पैरों की अंगुठों को पकड़ें गहरी सांस भरें गहरी सांस छोड़ें अपनी निगाहों को फ्लोर के उपर रखें इस पोज से thyroid disease भी दूर होती है हमारी uterus को strength मिलती है lower abdominal organs से toxins बाहर निकल जाती है इस तरह lower abdominal organs में oxygen flow increase होती है और lower abdominal organs से जड़ी हुई बिमारियां दूर होती है इस पोज में हमारी back, chest, कंधा, फ्लोर के उपर है head, hips, thighs, floor पर टिकी हुई है अपनी back और chest को floor के उपर जितना हम push करेंगे उतना ही हमें फाइदा पहुँचेगा अपनी चंता के अमसाप इस पोज में रुके एक मिनट के बाद दोनों हातों की support से दिरे दिरे body को वापस लाएं यह सभी योगा पोज, PCOD और uterus disease को दूर करने में बहुत ही ज्यादा सहायक है अब हम करने जा रहे हैं uterus pose सिधे लेट जाएं, अपनी दोनों पैरों को नीश से फोल्ड करके, सो इसको ज्वाइन करके उपर उठाएं दोनों हाथों से फुट को पकड़ करके, तोच से नोज को टेच करें इस pose को हम uterus pose कहते हैं, हिंदी में गरभासे कहते हैं एक से दो मिनट तक इस pose में जरूर रुके, किसे भी योगासन का फाइदा हमें तभी पहुचेगा जब हम किसी pose में कुछ दिर के लिए रुकेंगे इस pose से uterus disease, PCOD इत्यादी दूर होती है, कुछ सेकेंज के बाद धीरे धीरे दोनों पैरों को वापस फ्लोर पर लाएं गहरी सांस भरते हुए दोनों पैरों के नीज को चेस्ट के पास प्रिस्ट करें, सांस ठोड़ते हुए नोच से नीज को टच करें, कुछ सेकेंज के लिए ब्रीद को होल्ड कर इस pose में रुकें यह है गैस रिलीज पोज यानि पवन मुक्तासन, इस पोज से हमारे डाजेस्टिब और्गेंस को स्ट्रेंज मिल दी है, गैस की प्रोब्लम्स दूर होती है इनहिल के साथ बोड़ी को वापस फ्लोर पर टिकाएं आप करेंगे मंडुकासन, पैरों को फोल्ड करके वजरासन पोज में बैठें, अपनी हिप्स को पैरों की सोल्ष के उपर रखें, दूनों हाथों को दूनों नीज के उपर रखें, बैक को स्ट्रेट रखें, वजरासन पोज में कुछ सेगेंस के लिए रुकें एक लंबी गहरी शांस धीरे धीरे अपने अंदर भरें, फिर धीरे धीरे बाहर छोड़ें, अब अपनी पेट को अंदर की तरफ प्रिस करें। नाभी के ऊपर राइट हथेली को रखें और प्रेस करें, फिर उसके ऊपर लेफ्ट हथेली को रखें और पेट को अंदर की तरफ प्रेस करें, चांस छोड़ते हुए बोडी को आगे बिंड करें, बृत को होल्ड कर इस पोज में रुकें, सामने देखती रहें, बृत को होल इन्हेल के साथ धीरे धीरे बोडी को उपर उठाएं, दो से तीन बार इस पोज को अवस्य धूराएं, दोनों हथेलियों से पेट को अंदर की तरफ प्रिस करें, गहरी सांस भरें, सांस छोड़ते हुए बोडी को आगे बेंड करें, ब्रित को होल्ड कर इस पोज में रुके जितनी देर तक आप रुक सकती हैं, उतनी देर तक अवस्य रुकें, अपनी छमता के अनुसार रुकें, इन्हेल के साथ धीरे धीरे बोडी को उपर उठाएं, एक जिल के साथ हथेलियों को वापस फ्लोर पर लाएं, अब करेंगे अर्ध सिर्शासन या हाफ हेड इस्टे देरे धीरे अपनी बैक को उपर की तरफ उठाएं, दोनों लेक्स को इस्ट्रेट रखें यह है अर्ध सिर्शासन या हाफ हेड इस्टेंट पोज, इस पोज में ब्लड सर्कुलेशन हमारी हेड के तरफ होता है, ब्लड सर्कुलेशन हेड की तरफ इंक्रीज होने के कारण म दूर होती है, डिप्रेशन के भी रोगियों के लिए यह पोज बहुत ज्यादा फाइदा मन्द साबित होता है, एक से दो मिनिट तक इस पोज में रुके, थोड़ी दीर के बाद धीरी धीरी बॉड़ी को वापस फ्लोर पर लाएं और रेष्ट करें, आगे है सेत्व के पास रखें, पाम्स की फेशिंग डाउनवार्ड, इनहेल के साथ धीरे धीरे अपनी बैक को उपर उठाएं, ब्रिद को होल्ड कर इस पोज में रुकें, यानि अपनी सांस को रुक कर हमें इस पोज में रुकना है, तभी हमें फाइदा पहुचेगा, कुछ लोग नॉर बोड़ी को वापस फ्लोर पर लाएं, दो से तीन बार इसे अवश्य दूराएं, अब हमें करना है नौकासन यानि बोट पोज, सिध्य लेट जाएं, इनहेल के साथ अपनी बोड़ी को उपर उठाएं, दोनों हाथों को दोनों लेट्स की पैरालेल रखें, ब्रिद को होल पोज को करने से पेट की मान स्पेशियों में खिचाओं होता है, जिसके कारण बेली फेट रिड्यूस होती है, यानि पेट का मुटापा कम होता है, हाथ और पैर की सेप्स में भी सुधार होता है, सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे बोड़ी को वापस फ्लोर पर लाएं, दो से तीन बार इस पोज को अवश्य दुराएं, नौकासन पोज की बहुत सारी वेरियेशन है, इस वेरियेशन में हम अपनी लेक्स को दोनों हाथों की बीच में रखे हुए हैं, यह भी नौकासन की ही पोज है, आपको नौकासन के जिस पोज को करने में स्विधा होगी उसी पूज को करें पर दो से तीन बार अवसे दोर आएं तभी हमें फाइदा पहुंचेगा ब्रीद को होल्ड कर इस पूज में रुकना है थोड़ी देर के बाद धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए बोड़ी को फ्लोर पर लाएं अब हम करेंगे सर्वांगासन सिधे लेट ज दोनों पेरों को ऊपर ऊठाएं थोड़ी देर के लिए इस पूज में रुके यहे शर्वांगासन इस पूज में पैर हमारी सिधी है निगाहें अपनी पैरों की अंगोठों के ऊपर रखें इस पूज में ब्लेढ फ्लो लेट से हेड की तरब होता है जिसके कारण हेट्स में हमारी blood circulation increase होती है obesity दूर होती है पूरी body के अन्चाही fats गायव होती है कुछ seconds के बाद दूनों पैरों को धीरे धीरे अपनी हेट की तरफ बिंड करें या है विब्रित करने seconds के लिए इस पोज में रुकें थोड़ी देर के बाद अपने एक लेक के नी को फोल्ड कर head के ऊपर रखें foot को दूसरी लेक के नी के ऊपर रखें कुछ seconds के लिए इस पोज में रुकें दोनों पैरों में इस पोज को दूर आए इस पोज को करने से uterus disease दूर होती है बहुत सारे बिमारियां दूर होती है मोटापा भी दूर होता है कम से कम एक से दो मिनट तक इस पोज को अवश्य दूराएं फिर थोड़ी देर के बाद दोनों पैरों को एक साथ उपर उठा करके धीरे धीरे अपनी head की तरफ बेंड करें और floor के उपर लाएं या है हलासन इस पोज में रुकें जितनी देर तक आप रुट सकती है उतनी देर तक अवश्य रुकें हलासन करने से stress, anxiety पूरी तरह से दूर होती है हमारी uterus में कंसिप करने की छमता बढ़ती है obesity भी दूर होती है हमारी backbone flexible होती है back pain दूर होती है पूरी body flexible होती है हमारी body active रहती है हम किसी भी काम को मन लगा करके करते हैं थोड़ी देर के बाद धीरे धीरे दूरों पैरों को उपर उठाएं धीरे धीरे fold करते हुए वापस floor पर लाएं और rest करें कुछ देर के लिए rest अवश्य करें आगे है चक्राशन जिसे English में will pose कहा गया है पहले चक्राशन की easy steps करते हैं लेट जाएं अपनी हाथों की support से body को उपर उठाएं यह है चक्राशन इस pose में आपकी body will के समान है इसलिए इसे will pose कहा गया है will pose करने से मोटापा दूर होता है body की flexibility improve होती है thyroid disease दूर होती है back pain भी दूर होती है lower abdominal organs healthy बने रहते हैं hair से जुड़ी हुई समस्याएं और skin से जुड़ी हुई समस्याएं दूर होती है कुछ समय इसी pose में रहने के पाद धीरे धीरे body को नीचे लाएं अब हम will pose के difficult steps करेंगे इसमें सिधे खड़े हो जाएं फिर धीरे धीरे body को पीछे की तरफ बिंड करें सावधानी पुर्वक बिंड करें जिन लोगों को अच्छी तरह से practice है वे लोग ही इस तरह चक्रासन करें और अन्य लोग लेट कर ही चक्रासन करें अच्छी तरह से practice होने के बाद चक्रासन की ये difficult steps को अपनाएं स्टार्टिंग में शोफा या बेड की सपोर्ट लेकर चक्रासन करें धीरे धीरे practice होने के बाद फ्लोर पर चक्रासन करें सभी योगा पोज में चक्रासन एक amazing पोज है इस पोज को करने से बहुत सारी समस्याय दूर होती है हमारी body की सभी cycles activate होती है हमारी body के अंदर एक अद्भूत उर्जा का प्रवा होता है इसलिए सभी को चक्रासन अवस्य ही करने चाहिए body हमारी सुगुठित होती है जो लोग मुटापे से परिशान है उनकी obesity भी दूर होती है इसलिए चक्रासन बहुत सारी समस्यायों को दूर करता है इसलिए आप चक्रासन की practice अवस्य करें और इस amazing pose को रोजाना करके एक अद्भूत strength अपने अंदर पाएं क्योंकि चक्रासन करने से हमारी सभी internal organs की strength increase होती है और सभी internal organs में oxygen यूप्त blood circulate होती है internal organs की toxins बाहर निकल जाती है toxins के बाहर निकलने के कारण ही बहुत सारी बिमारियां दूर होती है thyroid disease भी दूर होती है इस तरह चक्रासन के बहुत सारे फाइदे हैं जो लोग belly fat से प्रशान है उटे तो चक्रासन अवस्य ही करने चाहिए क्योंकि चक्रासन करने से बढ़ा हुआ पेट अंदर चले जाता है चक्रासन belly fat को reduce करता है चक्रासन करने से metabolism increase होती है immunity increase होती है digestive organs activate होते हैं इस तरह constipation भी दूर होती है कुछ समय तक इसी पोज में रहने के बाद धीरे धीरे body को वापस लाए अब हम करेंगे उट्रासन इंग्लिश में camel pose कहते हैं अपने घुटनों पर खड़े हो जाए body को धीरे धीरे पीछे bend करे दोनों हाथों को पैरों की सोल्स के उपर टिकाए यह है उट्रासन इस पोज में कुछ देर के लिए रुके उट्रासन करने से हमारी pelvic muscles को strength मिलती है backbone की flexibility improve होती है हमारी हाट में oxygen absorb करने की सतह बढ़ती है इस तरह हमारी हाट भी healthy बनी रहती है उट्रासन यानि camel pose thororosis को दूर करने में सहायक है उट्रासन करने से uterus lesis भी जड़ से दूर होती है कुछ दिर इसी पोज में रहने के बाद धिरे धिरे body को वापस लाए अब हम पूर्ण उट्रासन करेंगे इसमें हम अपनी body को पीछे bend करके head को floor पर टिकाएंगे पूर्ण उट्रासन करने से obesity पूरी तरह से दूर होती है यानि मुटापा को दूर करने में पूर्ण उट्रासन बहुत ही ज़्यदा सहायक है पर यह पोज बहुत ही ज़्यदा difficult है इसलिए अच्छी तरह से practice होने के बाद ही पूर्ण उट्रासन करें स्टार्टिंग में आपकी बोड़ी जितना बिंड हो सके उतना ही बिंड करें दिरे दिरे practice होने के बाद यह पोज आसानी से होने लगेगा अब हम करेंगे ससकाशन, बालाशन या चाइल्ड पोज पहले वजराशन में बढ़ें फिर दिरे दिरे इनहिल के साथ अपनी दुनों हाथों को सिधे हेड के उपर उठाएं यानि सांस भरते हुए दुनों हाथों को सिधे अपने हेड के उपर उठाएं सांस थोड़ते हुए बोड़ी को आगे बिंड करें हेड को फ्रोड पर टिकाएं ब्रिध होल्ड कर इस पोज में रुकें, दोनों हाथों को अपने कान के सीधे इस्ट्रेट रखें, ससकासन करने से हमारी हेड में oxygen flow इंप्रूव होता है, जिसके कारण चिंता तनाव दूर होती है, बैक पेन की समस्या भी दूर होती है, बॉडी के hormones balance बने रहते हैं, lower abdominal organs में दबाव पड़ने के कारण lower abdominal organs से toxins बाहर निकल जाती है, जिसके कारण सभी lower abdominal organs healthy बने रहते हैं, ससकासन पोज में blood flow पैरों में रुकती है और पूरी blood flow उपर की तरफ increase होती है, जिसके कारण body के उपरी parts healthy बने रहते हैं, या पोज जितना आसान है उतना ही फाइजे मन्द है इसलिए आपको इसकी प्रेक्टिस और शे करने चाहिए या कोई difficult पोज भी नहीं है जो लोग ससकासन करते हैं उन्हें depression कभी नहीं होती है और जो लोग depression की सिकार है उनकी depression भी दूर होती है कुछ देर के बाद inhale के साथ अपनी body और दोनों हाथों को head के उपर उठाए एक जिल के साथ floor पर लाएं सीधे खड़े हो जाए दोनों हाथों को head के उपर ले जाते हुए body को सामने bend करें पैरों को थोड़ी distance में रखें या है परवतासन body को उपर की तरफ पूल करें जितना आप उपर पूल कर सकती है उतना पूल करें उतना ही आपको फाइदा पहुचेगा कुछ तेर के लिए इसी पोज में रुकें इस पोज को करने से obesity दूर होती है यूटरस से जुड़ी हुई बिमारियां भी दूर होती है क्योंकि हमारे pelvic muscles को strength मिलती है इस पोज को करने से blood flow head की तरफ ज़्यदा होती है इस तरह चिंदा तनाव भी दूर होती है कुछ तेर इसी पोज में रहने के बाद धीरे धीरे body को वापस लाए अब हम करेंगे त्रिकोनासन पैरों को distance में रखकर खड़े हो जाए इन्हेल के साथ अपनी दोनों हाथों को उपर उठाए शांस छोड़ते हुए हाथ को opposite leg पर bend करें बित को hold कर इस पोज में थोड़ी के लिए कुछ ते के बाद इन्हेल के साथ को उपर उठाए शांस छोड़ते हुए दोनों हाथ को थाईस के पास लाएं दूसरी लीग और हैंड में भी इस step को दुझा इन्हेल के साथ को उपर उठाए सांस छोड़ते हुए हाथ को opposite leg पर bend करें बित को hold कर इस पोज में पांचों फिंकर्स खुले हुए और उपर की तरफ हैं कुछ सेकंज के बाद इनहेल के साथ धीरे धीरे दुनों हाथों को उपर उठाएं सास छोड़ते हुए हाथों को थाई के पास लाएं इनहेल के साथ अपनी दुनों हाथों को उपर उठाएं शास छोड़ते हुए right hand को right knee के नीचे रखें और पैर के उपर हाथ से रेस्ट करें दूसरी hand को ear के straight रखें ब्रित को hold कर इस पोज में रुकें यह भी त्रीकुणाशन है त्रीकुणाशन के बहुत सारे variation है इन्हेल के साथ हाथ को वापस लाए एकल के साथ थाई की पास लाए दूसरी लेग में भी इशे दूराएं त्रिकुनाशन करने से कमर का मोटापा गायब होता है बढ़ी हुई पेट गायब होती है यानि त्रिकुनाशन ओबेशेटी को दूरू करता है हाथ और पैर के भी मांस छटते है त्रिकुनाशन करने से हमारी यूट्रस भी हेल्दी बने रहती है क्योंकि त्रिकुनाशन करने से पेल्विक मसल्स को स्ट्रेंज्ट मिलती है सीधी खड़े होकर इनहील के साथ दोनों हाथों को हेड के ऊपर स्ट्रेट उठाएं सांस ठोड़ते हुए बॉड़ी को सामने अपनी लेक्स के ऊपर बिंड करें हेड को अपनी नीज के ऊपर टिकाएं ब्रिद को होल्ड कर इस पोज में रुकें इसे हम स्टेंडिंग फोर्वार्ड बिंड या जानुशिरासन कहते हैं कुछ समय इसी पोज में रुकने के बाद इनहील के साथ दोनों हाथों को अपनी हेड के ऊपर स्ट्रेट उठाएं सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को थाई के पास लाएं दु कुछ समय रुकने के बाद इनहील के साथ अपने दोनों हाथों को सिधे हेड के ऊपर स्ट्रेट उठाएं सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को अपनी थाई के पास लाएं इन सभी योगापोश को करने से योट्रसली से दूर होती है उबेसिटी दूर होती है बहुत रह हुआ हुआ